नमस्कार, आप सभी का स्वागत है cg jobs news पर। दोस्तों, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल व्यापम के अंतर्गत में मंडी inspector के विभिन्न पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसकी जानकारी हमने आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से इस चैनल पर दी थी। आज हम आपको बताएंगे इसके लिए Online आवेदन करने का लिंक जो है अभी कुछ ही समय पहले एक्टिवेट हो गया है। आज से इसके Online आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी व्यापम के official website vyapam dot C G state dot G O V dot in पर जाकर के Online आवेदन जो है कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख पाएंगे छत्तीसगढ़ राज्य विपणन मंडी बोर्ड के अंतर्गत में मंडी निरीक्षक और उप निरीक्षक के पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है और इसमें Online आवेदन की प्रक्रिया जो है आज से चालू कर दी गई है और इसका लिंक जो है एक्टिवेट हो गया है। दोस्तों, आप जैसे ही व्यापम के ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं आपको इसके Online आवेदन करने का लिंक जो है प्राप्त हो जाएगा, जहां पर आने के बाद आप यहां पर बारी बारी से देख पाएंगे। सबसे पहले आपको न्यूज़पेपर एडवर्टाइजमेंट जो है मिल जाएगा, विभागीय विज्ञापन मिल जाएगा, व्यापम के द्वारा परीक्षा निर्देश आपको प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ इस परीक्षा के संबंध में पाठ्यक्रम जो है syllabus भी आपको प्राप्त हो जाएगा, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन प्राप्त हो जाएंगे, सैंपल एप्लीकेशन फॉर्म प्राप्त हो जाएगा, बैंक इंस्ट्रक्शन प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ नौवें नंबर पर जो है Online आवेदन करने का लिंक आपको प्राप्त हो जाएगा, जहां पर जाकर के आप Online आवेदन कर सकते हैं। आपके पेमेंट में अगर कोई समस्या है तो आप यहां पर ग्यारह नंबर में चेक ट्रांजैक्शन स्टेटस भी जाकर के इस लिंक में देख सकते हैं और आपका एप्लीकेशन सबमिट हुआ या नहीं हुआ या करप्ट है, कुछ भी जो भी समस्या है तो आप ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस में जाकर के जो है देख सकते हैं। तो यहाँ पर Online आवेदन करने का लिंक जो है आज एक्टिवेट हो गया है। दोस्तों, इसके लिए Online आवेदन आज अठारह मार्च दो हज़ार इक्कीस दिन गुरुवार से लिंक इसका एक्टिवेट हो चुका है। अभ्यर्थी अगले चार अप्रैल दो हज़ार इक्कीस दिन रविवार रात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक इसमें Online आवेदन कर पाएंगे। परीक्षा उनतीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को होगी। यहाँ पर Online आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को तीन सौ पचास रुपये का शुल्क भुगतान करना होगा, जो कि सामान्य अभ्यर्थियों के लिए है। अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी दो सौ पचास रुपये का शुल्क भुगतान करेंगे। वहीं पर अनुसूचित जाति, जनजाति और निशक्त जन दिव्यांग अभ्यर्थी दो सौ रुपये का शुल्क भुगतान Online माध्यम से यहाँ पर करेंगे। परीक्षा का आयोजन प्रदेश के आठ जिला मुख्यालय में आयोजित किया जाएगा। अभ्यर्थी Online आवेदन का शुल्क भुगतान अपने credit card, debit card, net banking के माध्यम से या फिर एटीएम कार्ड के माध्यम से बड़ी आसानी से ही वेबसाइट पर कर पाएंगे। आइए दोस्तों, अब यहाँ पर नजर डालते हैं विभागीय विज्ञापन पर। विभागीय विज्ञापन यहाँ पर प्रकाशित जो है कर दिया गया है। मंडी निरीक्षक और उप निरीक्षक के पदों पर सीधी भर्तियों के लिए विज्ञापन जो है जारी हुआ है, जिसका विभागीय विज्ञापन वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है, जिसमें आप पूरा डिटेल्स देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर जैसे कि प्रेस विज्ञप्ति पेपर के माध्यम से दिया गया, इसी प्रकार से विभागीय विज्ञापन जो है यहाँ पर प्रकाशित किया गया है। मंडी निरीक्षक के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को अट्ठाईस हज़ार सात सौ से लेकर के इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये का वेतनमान लेवल सेवन के अंतर्गत में दिया जाएगा। और यहाँ पर अनारक्षित वर्ग में नौ पद हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए सात पद हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन पद हैं और अनुसूचित जाति के लिए तीन पद मंडी निरीक्षक के लिए, मंडी inspector के लिए रखे गए हैं। इस प्रकार से कुल बाईस पदों पर भर्तियाँ जो यहाँ पर की जाएंगी, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता केवल ग्रेजुएशन स्नातक रखी गई है किसी भी विषय में।
उप निरीक्षक के पद पर भर्ती के लिए अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर भी स्नातक रखी गई है किसी भी विषय में। और यहाँ पर चयनित अभ्यर्थी को पच्चीस हज़ार तीन सौ से लेकर के अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये लेवल सिक्स के अंतर्गत में वेतनमान जो है दिया जाएगा। यहाँ पर कुल पद अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ अट्ठारह पद रखे गए हैं और अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए अट्ठाईस पद रखे गए हैं। इस प्रकार से दोनों मिलाकर के एक सौ छियालीस पद जो है यहाँ पर केवल उप निरीक्षक के लिए यहाँ पर रखा गया है। इस, इस प्रकार से मंडी निरीक्षक और उप निरीक्षक के कुल एक सौ अड़सठ पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जो है यहाँ पर जारी किया गया है, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता केवल स्नातक रखा गया है। यहाँ पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना जरूरी है। छत्तीसगढ़ राज्य के मूल निवासी यहाँ पर अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। यहाँ पर आवेदकों की आयु सीमा एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम पैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर छत्तीसगढ़ शासन के नियमानुसार आयु सीमा में छूट जो है दी जाएगी। यहाँ पर खास बात यह है कि व्यापम स्तर पर दोनों पदों पर भर्ती हेतु एक ही Online आवेदन लिया जाएगा और एक ही परीक्षा की आयोजित की जाएगी। कृषि विपणन बोर्ड द्वारा मूल दस्तावेजों के परीक्षण उपरांत मेरिट सूची के आधार पर प्रथम क्रम में मंडी निरीक्षक के पदों पर चयन नियुक्ति दी जाएगी। उसके बाद में द्वितीय क्रम में उसी मेरिट के आधार पर उप निरीक्षक के पदों पर चयन नियुक्ति की कार्यवाही जो है की जाएगी। और यहाँ पर जो भी प्रतीक्षा सूची बनेगी वो एक वर्ष के लिए मान्य होगी। साथ ही साथ में यहाँ पर सेवा में रिक्त पदों पर सीधी भर्ती के लिए जो तीन वर्ष की परीक्षा अवधि का नियम जो है शासन ने बनाया है वो यहाँ पर लागू होगा, जिसमें प्रथम वर्ष में अभ्यर्थियों को न्यूनतम सत्तर प्रतिशत वेतनमान, द्वितीय वर्ष में अस्सी प्रतिशत वेतनमान और तृतीय वर्ष में नब्बे प्रतिशत वेतनमान स्टाइपेंड के रूप में जो है अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। और परीक्षा अवधि संपूर्ण करने के बाद में अभ्यर्थियों को पूर्ण वेतनमान जो है नियमित रूप से दिया जाएगा। दोस्तों, मंडी निरीक्षक और उप निरीक्षक की भर्ती के लिए यहाँ पर विस्तृत पाठ्यक्रम जो है विभाग द्वारा जारी कर दिया गया है। यहाँ पर इसके लिए जो है syllabus जारी हुआ है, जिसमें कुल एक सौ पचास अंक के एक सौ पचास प्रश्न जो है पूछे जाएंगे, जिसमें यहाँ पर हिंदी के लिए दस अंक के दस प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। इसका डिटेल्स आप यहाँ पर देख पाएंगे। अंग्रेजी विषय में दस अंक के दस प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। गणित विषय में यहाँ पर तीस अंक के कुल तीस प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। अलग से यहाँ पर पंद्रह अंकों के पंद्रह प्रश्न जो है सामान्य मानसिक योग्यता के लिए अलग से पूछे जाएंगे। सामान्य ज्ञान के कुल पैंतीस अंकों के पैंतीस प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। यहाँ पर आप जो है syllabus डिटेल से देख पाएंगे कौन कौन से चैप्टर से कौन कौन से syllabus पाठ्यक्रम से यहाँ पर प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। समसामयिक घटनाक्रम, खेलकूद, देश विदेश से कुल पंद्रह अंकों के पंद्रह प्रश्न जो है यहाँ पर पूछे जाएंगे। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारियों के साथ आधारित पंद्रह अंकों के पंद्रह प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे और कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान जानकारी से संबंधित बीस अंकों के बीस प्रश्न जो है यहाँ पर पूछे जाएंगे। इस प्रकार से कुल मिलाकर के एक सौ पचास अंकों के एक सौ पचास प्रश्न जो है यहाँ पर पूछे जाएंगे। और बहुत सारे अभ्यर्थियों का प्रश्न होता है कि सर यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, तो आप सभी को बताएंगे यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान जो है किया गया है। गलत उत्तरों के यहाँ लिए यहाँ पर आपके एक बटे चार अंक जो है काटे जाएंगे, तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग जो है दिया हुआ है। और यहाँ पर परीक्षा की अवधि कुल तीन घंटे की दी जाएगी। अभ्यर्थी छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल व्यापम के ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर के बड़ी आसानी से ही अपने कंप्यूटर, लैपटॉप, डेस्कटॉप या फिर मोबाइल फ़ोन की मदद से Online आवेदन जो है यहाँ पर कर पाएंगे। Online आवेदन करने का लिंक जो है यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है और यहाँ पर आवेदन करने के लिए इसका जो है व्यापम में कुछ ज़्यादा खास जानकारियाँ यहाँ पर नहीं मांगी जाती हैं। आप चाहें तो अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से भी इसका Online आवेदन जो है घर बैठे ही कर पाएंगे। अगर Online आवेदन करने में कोई समस्या होती है या फिर कोई वीडियो इसके लिए चाहिए स्पेशली, तो आप कमेंट जरूर कर सकते हैं ताकि आपको जो है इसके लिए भी अलग से एक वीडियो जो है बना करके प्रोवाइड किया जा सके। तो दोस्तों, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल व्यापम के अंतर्गत में कृषि विपणन बोर्ड मंडी बोर्ड के अंतर्गत में मंडी inspector के विभिन्न 168 पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए Online आवेदन करने का लिंक एक्टिवेट हो गया है। इस भर्ती के संबंध में विस्तृत जानकारी के लिए सभी जानकारियां आपको डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएंगी, जहां से आप जा करके Online आवेदन करने का लिंक भी प्राप्त कर पाएंगे और इसका syllabus भी, पाठ्यक्रम भी डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही साथ विभागीय विज्ञापन भी डिस्क्रिप्शन से जाकर डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।